Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर सूट में बहुत ही सुंदर सी बैक नेक गले की डिजाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको तरह से फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर गले की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है और यहाँ से गले की लंबाई साढ़े दस इंच रखेंगे और यहाँ पर भी तीन इंच पर निशान लगाएंगे। फिर इस तरह से बॉक्स बना देंगे और यहाँ पर हमें साढ़े तीन इंच पर कुछ इस तरह से गुलाई कर देना है और नीचे की तरफ हमें कुछ इस तरह से पान शेप में निशान लगाना है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। यहाँ पर एक इंच चौड़ी पट्टी रखेंगे और यहाँ से कटिंग करेंगे। तो हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी कुछ इस तरह से निशान लगा लेते हैं। तो हमने कुछ इस तरह से निशान लगा लिया है। इसको हम कपड़े पर चिपका लेंगे। तो इस तरह से हमने कपड़े पर इसको चिपका लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, साइड में इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं पूरे में। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से गले की डिज़ाइन बनाई है। अब हम यहाँ पर बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे और इसको फोल्ड करेंगे इस तरह से। और यहाँ पर हमें बीच सेंटर पर निशान लगाना है। अब हम यहाँ पर एक बीच सेंटर पर कट लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने कट लगा दिया है। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को लेंगे और इसको सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर बीच सेंटर पर निशान लगा देंगे। एक कट भी लगा देंगे बीच सेंटर पर। तो इसकी सीधी साइड ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर गले की पट्टी रखेंगे इस तरह से। और रखने के बाद हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आधा इंच का कपड़ा छोड़ के बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे।
फिर हम यहाँ पर इसको अच्छे से सीधा करेंगे। यहाँ पर हमें नुक निकाल के अच्छे से सीधा कर देना है और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी अच्छे से नुक निकाल कर सीधा करेंगे। और इसमें हम यहाँ पर दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर दाब सिलाई लगा लेते हैं। पूरे में हम यहाँ पर इस तरह से दाब सिलाई लगा लेते हैं। तो इतना हमारा गला बनकर तैयार हो गया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम इसमें क्या करेंगे और डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हमें एक लंबी सी पट्टी लेनी है और इसकी चौड़ाई हमने यहाँ पर साढ़े तीन इंच रखी है। अब हम यहाँ पर एक धागे को लेंगे और पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर पट्टी को इकट्ठा करेंगे और यहाँ पर इसको बांधेंगे और इस तरह से हमें अच्छे से सीधा कर देना है। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को सीधा कर लिया है और इसमें मैंने प्रेस भी लगा दी है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने पट्टी को लिया है तो पट्टी को हम पहले यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है। गले के ऊपर हमें इस तरह से रख लेना है और यहाँ पर दो तीन बार सिलाई लगाएंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें कुछ इस तरह से छोटी-छोटी पलेटें सिलेंगे। नीचे वाला जो हमारा गला है उसमें हम यहाँ पर पूरे में कुछ इस तरह से पलेटें सिल लेते हैं।
यहाँ पर बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे और यहाँ पर भी हमें फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो इस तरह से हमारी डिजाइन आएगी, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें मोती लगाएंगे। तो पट्टी को हमें कुछ इस तरह से फोल्ड करना है दोनों तरफ से। तो यहाँ पर मैंने सुई में सेम कलर का धागा डाल लिया है। तो पहले हम यहाँ पर इसमें अच्छे से टाँका लगा लेंगे। फिर हम यहाँ पर एक मोती को लेंगे और मोती को हमें यहाँ पर अच्छे से टाँक लेना है और पीछे की तरफ हम इसमें नॉट लगा देंगे। अब हम यहाँ पर फिर से इस तरह से पट्टी को दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक या दो बार हमें इस तरह से टाँका लगा देना है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से मोती को लेंगे और यहाँ पर हमें इस तरह से अच्छे से इसको टाँक लेना है। अब हम यहाँ पर तीसरी भी इस तरह से डिजाइन बना लेते हैं।
तो
पहले दोनों तरफ से हमें टाँका लगा लेना है और उसके बाद में हम यहाँ पर मोती टाँकेंगे। तो इसी तरीके से हमें पूरे में डिजाइन को बना लेना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे में डिजाइन को बना लिया है और सेम कपड़े के ही हमने यहाँ पर लटकन और डोरी भी बनाई है। तो आपको ये डिज़ाइन की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.